स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel A two B two study पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम D pharma entrance exam 2022 से रिलेटेड biology के most important question आपको सॉल्व कराने वाले हैं। ये हमारा चौदहवां वीडियो क्लासेस है। हमारी अन्य बहुत सारी वीडियो क्लासेस सभी सब्जेक्ट्स की ऑलरेडी हमारे चैनल पर अपलोड कर दी गई है। अगर आपने उन वीडियोज़ को नहीं देखा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और उन वीडियोज़ को देख लीजिए। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं हमारी आज की ये biology की चौदहवीं क्लास। हमारा आज का पहला प्रश्न है वो है कोशिका गतिविधियां नियंत्रित की जा सकती हैं या की जाती हैं। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, आपके शरीर में जो कोशिका होती है ना, उसका मेन जो मुख्य भाग होता है और बीच में जो भाग होता है उसे हम केंद्रक कहते हैं। केंद्रक, जिसको कि इंग्लिश में न्यूक्लियस के नाम से जाना जाता है। केंद्रक जो होता है ये आपके कोशिका में एक भाग होता है और इस केंद्रक के अंदर एक जलीय पदार्थ भरा होता है, जलीय पदार्थ जिसे बोलते हैं। और ये जो पदार्थ भरा होता है जलीय पदार्थ, इसे हम केंद्रक द्रव्य के नाम से जानते हैं, यानी न्यूक्लियस पेस्ट भी कह सकते हैं। तो ये जो अंदर आपका एक भाग भरा होता है ये आपका न्यूक्लियस हो गया। इसके अंदर जो भाग भरा हुआ है इसे हम कोशिकीय केंद्रक द्रव्य भी बोलते हैं। और ये जो आपका बीच वाला भाग है यानी कोशिका ये आपकी हो गई, ये आपकी कोशिका हो गई, ठीक है, ये आपकी जो कोशिका हो गई। और इसके अंदर एक आपका बीच वाला जो भाग है इसे हम न्यूक्लियस कहते हैं या फिर केंद्रक कहते हैं। तो कोशिका में जितने भी आपके अवयव होते हैं, यानी आपके जो कोशिका होती है, मान लीजिए आपकी एक कोशिका है, इसमें आपके माइटोकॉन्ड्रिया है, राइबोसोम्स हैं, लाइसोसोम्स हैं, या फिर केंद्रक ही बात कर लीजिए, तो जितने भी आपके अवयव इसमें होते हैं वे सभी का कंट्रोल जो करता है ना वो आपका न्यूक्लियस ही करता है, यानी केंद्रक करता है। तो यही क्वेश्चन में पूछा हुआ है, कोशिकीय गतिविधियां नियंत्रित की जा सकती हैं। तो कोशिकीय जितनी भी गतिविधियां होती हैं वो न्यूक्लियस के द्वारा ही नियंत्रित की जा सकती हैं। तो सभी पर नियंत्रण जो होता है वो न्यूक्लियस का यानी केंद्रक का ही होता है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा करेक्ट होगा। आरएनए का मुख्य कार्य क्या होता है? तो आरएनए जो होता है इसका फुल फॉर्म होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड। तो आरएनए का मुख्य कार्य होता है प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करना, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइबोसोम का मुख्य कार्य क्या होता है? तो दोस्तों राइबोसोम जो होता है इसका मुख्य कार्य होता है प्रोटीन संश्लेषण। यहाँ पे एक most important question ये बनता है, राइबोसोम्स के प्रकार, ठीक है, बहुत से छात्रों को नहीं पता होगा। राइबोसोम जो होता है ये आपके दो प्रकार के होते हैं, राइबोसोम्स जो होता है ये आपके दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? एक आपका होता है सेवेंटी एस राइबोसोम्स और एक आपका होता है एट्टी एस राइबोसोम्स। सत्तर एस राइबोसोम्स और अस्सी एस राइबोसोम्स, ये आपके दो प्रकार के राइबोसोम्स होते हैं। तो इसको आप नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन बनता है राइबोसोम्स कितने प्रकार के होते हैं? तो राइबोसोम जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। आपको ये अगर पता होगा तो आपके चार अंक आसानी से बन जाएंगे। यहाँ पे पूछा हुआ है राइबोसोम्स का मुख्य कार्य क्या है, तो प्रोटीन संश्लेषण। नेक्स्ट है, को पचाने के लिए शाकाहारी को लंबी छोटी आंत की आवश्यकता होती है। किसको पचाने के लिए? तो देखिए सेलुलोज जो होता है उसको पचाने के लिए शाकाहारी को लंबी छोटी आंत की आवश्यकता होती है। दोस्तों सेलुलोज क्या होता है? तो जो कोशिका आपका होता है ना, इसकी जो बाहरी परत होती है, ये जो बाहरी जो परत होती है ना, वो आपकी सेलुलोज से ही बनी होती है। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे सेलुलोज क्या है। तो सेलुलोज वो पदार्थ है जो आपके कोशिका के बाहरी जो भित्ति जिसे बोलते हैं, यानी जो इसको दीवार होता है, इसका निर्माण सेलुलोज के द्वारा ही होता है। तो आई थिंक आप समझ गए होंगे। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे करेक्ट होगा। मानव में भोजन और हवा के लिए सामान्य मार्ग क्या है? मानव शरीर में भोजन और हवा के लिए सामान्य मार्ग क्या है? ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है मानव में भोजन और हवा के लिए समान मार्ग के लिए कंठ नली, बी दिया हुआ है ग्रास नली, सी दिया हुआ है आपका ग्रसनी और चौथा दिया हुआ है नासा गुहा। तो दोस्तों मानव शरीर में भोजन और हवा के लिए, यानी किसी प्रकार के अगर आप खाद्य पदार्थ का सेवन कर रहे हैं या फिर ऑक्सीजन ले रहे हैं, तो उसके लिए सामान्य जो मार्ग होगा, यानी किस मार्ग से आप भोजन लेंगे या फिर ऑक्सीजन लेंगे, तो उसका मुख्य जो मार्ग है वो है ग्रसनी। ऑप्शन नंबर तीसरा हमारा करेक्ट होगा। ग्रसनी क्या है? ग्रसनी जो आपके नाक और मुंह के बीच वाला जो भाग होता है उसे ग्रसनी कहते हैं, जहाँ से आप भोजन को निगलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यकृत कार्य करता है। तो यकृत का क्या कार्य है? अपने लीवर जो है उसका कार्य क्या है? तो लीवर का कार्य है पाचन। पाचन की क्रिया संपन्न करता है लीवर आपका। निम्नलिखित में से वह अंग कौन सा है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है? तो आपके शरीर में ऐसा कौन सा अंग है जो कि मानव शरीर में ग्लाइकोजन को रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है? तो यकृत यानी कि लीवर जो आपका शरीर का ऐसा भाग है जो कि ग्लाइकोजन को कार्बोहाइड्रेट के रूप में जमा करता है और आपके शरीर को ऊर्जा देने का कार्य करता है। ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा करेक्ट होगा।
भूमि के अपमार्जन में योगदान देने वाला जीव निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है आपका केचुआ, बी है कुछ प्रकार के जीवाणु, तीसरा दिया हुआ है कवक और चौथा दिया हुआ है सुअर यानी पिग। तो भूमि के अपमार्जन में योगदान देने वाला एक जो मात्र जीव है वो है सुअर। ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारे यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पेनिसिलिन के आविष्कारक हैं? यानी पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है पिंकस, बी है जोनास ई साल्क, तीसरा दिया हुआ है रॉबर्ट कोच और चौथा है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। दोस्तों पेनिसिलिन का खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा किया गया था, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा करेक्ट होगा। निम्नलिखित में से कौन रुधिर स्कंदन के लिए आवश्यक है? तो रुधिर स्कंदन के लिए सबसे आवश्यक क्या है? रुधिर बिंबाणु। ऑप्शन नंबर दो हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन के अभाव से होने वाला रोग कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है घेंघा, बी है स्कर्वी, सी दिया हुआ है एनीमिया और चौथा है रतौंधी। तो रतौंधी जो होता है ये आपके विटामिन ए की कमी से होता है। और दूसरा स्कर्वी जो है, स्कर्वी क्या होता है? स्कर्वी विटामिन सी की कमी से होता है। और पहला आपका दिया हुआ है घेंघा, तो ये आयोडीन की कमी से होता है। आयोडीन की कमी से आपका घेंघा रोग होता है। ठीक है, तीनों आपने जान लिया। पर इसमें जो एनीमिया होता है ना, ये खून की कमी हो जाती है जिसमें है, तो ये जो होता है ये हीमोग्लोबिन की कमी के कारण होता है। तो एनीमिया के कारण होता है, शरीर में खून की कमी हो जाती है, यानी हीमोग्लोबिन का अभाव हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारे यहाँ पे करेक्ट करेक्ट आंसर हो जाएगा। एनीमिया को हम एक और नाम जानते हैं, क्या? रक्त अल्पता। रक्त अल्पता, रक्त अल्पता के नाम से जानते हैं एनीमिया को। सामान्यतः किस पेड़ की टहनी का प्रयोग दांत साफ करने के लिए किया जाता है? तो दांत साफ करने के लिए हमने नीम का यूज करते हैं, नीम के दातुन का ही तो यूज करते हैं दांत साफ करने के लिए। ऑप्शन नंबर तीसरा हमारा करेक्ट होगा। ये क्वेश्चन मैंने आपको करा रखा है पर यहाँ पर रिपीट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यौन संक्रमित बीमारी नहीं है। आपको यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें बताना है कि यौन संक्रमित बीमारी कौन सी नहीं है। तो गोनोरिया, सिफिलिस, मस्से, कैंडिडियासिस। तो इसमें से जो कैंडिडियासिस है ये आपकी यौन संक्रमित बीमारी नहीं है। वहीं मस्से, सिफिलिस या फिर गोनोरिया ये सभी आपकी यौन संचारित बीमारी है। तो ऑप्शन नंबर चौथा हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, यानी कैंडिडियासिस। इनमें से किसमें रुधिर नहीं होता है पर श्वसन करते हैं? इनमें से कौन सा ऐसा कीट है या फिर जानवर जीव है जो कि जिसके अंदर रुधिर यानी रक्त होता ही नहीं है, रक्त जो है वो नहीं होता है और फिर भी ये सांस लेते हैं, जीवित होते हैं, प्राणी हैं। तो हाइड्रा दिया हुआ है, तिलचट्टा, मछली, केचुआ। तो दोस्तों इसमें से ऐसा कौन सा ऐसा जीव है जो कि श्वसन करता है पर इसके अंदर रक्त नहीं होता है? तो हाइड्रा जो है इसके अंदर रक्त जो होता है वो नहीं होता है, पर ये श्वसन तो करता है और श्वसन में ऑक्सीजन लेता है। ऑप्शन नंबर एक हमारे यहाँ पे करेक्ट होगा।
आप किस जगत में सभी जीवों को रखेंगे जो कोशिका भित्ति के साथ बहुकोशिकीय सुकेंद्रिक हैं? तो दोस्तों ऐसे जीव जो कि कोशिका भित्ति होने के साथ साथ, कोशिका भित्ति यानी उनके कोशिका के चारों ओर एक प्रकार की ऐसी दीवार होती है, एक ऐसी भित्ति होती है जो कि आपके कोशिका को एक प्रकार से बांधने का कार्य करती है। तो इसके साथ साथ उनके अंदर बहुकोशिकीय सुकेंद्रिक भी होता है। तो ऐसे जीव जो होते हैं उनको हम प्लाटी समूह में रखते हैं। ऑप्शन नंबर दो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा, प्लाटी। इसके अंदर ही हम उन जीवों को रखेंगे जिसके अंदर कोशिका भित्ति के साथ साथ बहुकोशिकीय सुकेंद्रिक व्यवस्था भी होगी। टेरिडोफाइटा समूह के पौधों में नहीं होता है, क्या नहीं होता है? तो ध्यान दीजिएगा, टेरिडोफाइटा समूह के जितने भी पौधे होते हैं ना, उनमें पुष्प होता ही नहीं है, उनमें डायरेक्ट आपका फल ही उत्पन्न होता है। टेरिडोफाइटा समूह के जो पौधे होते हैं उनमें पुष्प नहीं होता है। इसके साथ साथ इनमें तना होते हैं, जड़ें होती हैं, पत्ते भी इनमें लगते हैं, पर इनमें पुष्प जो है वो लगता नहीं है। ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पे हमारा करेक्ट होगा। आखिरी प्रश्न हमारा है, किस कोशिकांग को आत्महत्या की थैली कहा जाता है? दोस्तों ध्यान दीजिएगा, लाइसोसोम्स जो है ना, इसे हम आत्महत्या की थैली कहा जाता है, या फिर लाइसोसोम जो होता है इसको आत्महत्या की थैली क्यों कहा जाता है, ये आप मैंने आपको पिछली वीडियो में बता रखा है। देखिए लाइसोसोम जो होता है ना, मान लीजिए आपका ये कोशिका है, ठीक है, और इसका ये जो वाल है, बाहरी आवरण, ये आपकी कोशिका भित्ति हो गई जो कि सेलुलोज से बना होता है। ये जो आपका बाहरी वाला भाग है, ये आपका मोटा भाग जो कि आपको कोशिका को एक प्रकार से बांधने का कार्य करता है, ये आपका सेलुलोज से बना होता है। यहाँ पे मैं आपको लिख भी देता हूँ, ये आपका सेलुलोज से बना होता है। और इसके अंदर मान लीजिए आपके बहुत सारे अलग-अलग अपद्रव्य हैं, माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम्स, राइबोसोम्स, केंद्रक, ठीक है, डीएनए, आरएनए, ये सब भी हो जाएंगे। तो देखिए जो आपका केंद्रक है ना, ये आपके पूरे कोशिका को नियंत्रित करता है। और लाइसोसोम जो होता है, मान लीजिए आपका ये माइटोकॉन्ड्रिया जो कि श्वसन मार्ग को संचालित करता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया आपके श्वसन मार्ग को संचालित करता है, पर हुआ क्या कि माइटोकॉन्ड्रिया जो है ये आपके लाइसोसोम्स को भी संचालित करता है, यानी इससे भी ये जुड़ा हुआ है। उसके साथ साथ आपका जो राइबोसोम्स है ये भी एक प्रकार से आपके लाइसोसोम से जुड़ा हुआ है। तो लाइसोसोम्स किया क्या कि इसने, लाइसोसोम्स ने किया क्या कि केंद्रक है आपका और ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया है और आपके लाइसोसोम्स है। लाइसोसोम्स ने माइटोकॉन्ड्रिया को कुछ देने से मना कर दिया, यानी इसको जो चाहिए वो देने को मना कर दिया। केंद्रक आपके लाइसोसोम को नियंत्रित करता है, तो लाइसोसोम्स ने कहा कि मुझे कुछ चाहिए, मुझे कुछ दिक्कत है, मुझे ये चाहिए। तो अगर केंद्रक ने उसे मना कर दिया, माइटोकॉन्ड्रिया ने उसे मना कर दिया, यानी आपके कोशिका के अंदर कोई ऐसी क्रिया हुई जो कि लाइसोसोम्स को प्रभावित करती है, तो लाइसोसोम्स अगर उसको चाहना चाहता है कि वो वो चीज़ कोशिका से ले ले, केंद्रक से ले ले या फिर माइटोकॉन्ड्रिया से ले ले, तो अगर उसको ये चीज़ें नहीं मिलती हैं तो ये करता क्या है लाइसोसोम्स, ये खुद अपने आप को मार लेता है या इसे कहते हैं आत्महत्या कर लेता है, सुसाइड कर लेता है। तो लाइसोसोम जो होता है इसीलिए इसको आत्महत्या की थैली कहा जाता है। ये फट जाता है अगर इसको माइटोकॉन्ड्रिया, केंद्रक, राइबोसोम्स हेल्प नहीं करते हैं, यानी इसके बाधा को दूर नहीं करते हैं, तो लाइसोसोम्स क्या होता है, ये स्वतः फट जाता है और फटने के साथ साथ ये सबको ले बीतता है, माइटोकॉन्ड्रिया को ले बीतता है, राइबोसोम्स को भी ले लेता है, केंद्रक को भी ले लेता है, यानी पूरी कोशिका को ही ये तबाह कर देता है। तो लाइसोसोम्स जो है इसलिए इसको आत्महत्या की थैली कहा जाता है। तो आई थिंक आप बहुत ही अच्छे से समझ गए होंगे लाइसोसोम्स के बारे में। तो दोस्तों ये था हमारी आज की इस वीडियो का आखिरी प्रश्न। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, ज़रा सा भी वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें और हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अगर कोई भी डाउट है तो हमें पूछ सकते हैं, हम आपको उसका निश्चित रिप्लाई देंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो को शेयर नहीं किया है तो शेयर भी कर दें और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस भी कर लें, जिससे आपको हमारी हर नई नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन भी मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए चैनल पर बने रहिए। धन्यवाद।